ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में दिव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। ये समस्त प्राणियों की पांचु ग्यानेंद्रियों और पांचु करमेंद्रियों पर प्रभावशाली हैं। नवदुर्गा को लेकर धार्मिक और आध्धात्मिक महत्वत है ही, साथ ही स्वास्ति की लिहाज से भी नवरात्र का महत्वपून स्थान है, विशेश महत्व है, नवदुर्गा के नौ रूपों को आउशदियों के प्रतीक के तौर पर भी जाना जाता है, मारकंडिय चिकि चिकित्सा पद्धति के रूप में दर्शा है गया, और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रमभा जी द्वारा उपदेश में दुर्गा कबच कहा गया, इसलिए प्रतेक देवी आईरवेद की भाशा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का स संचालन, उचित और साफ करने का काम करती हैं, आईरवेद में इन आउशधियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है, जिस सम्मंधित बीमारी से व्यक्ति पीडित हो, उसे इन नो दुर्गा में उन्ही देवियों की विशेस पूजा करनी चाहिए, स जो बीमारियां हैं, वो उसी हिसाब से पूजा अनुस्ठान करेंगे, तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब फल देने वाले साबित होंगे, देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं, श्रष्टम स्वरूप का त्याइनी यानि मोईया, नवदुर्गा का छठा रूप का त्याइनी है, इसे आयरुवेद में कई नामों से जाना जाता है, जैसे अंबा, अंबालिका, अंभिका, इसके अलावा इसे मोईया अर्थात माचिका भी कहते हैं, ये कव, पित, अधिक विकार, एवं कंट के रोग का अधना करनी चाहिए, अगली कड़ी में हम बात करेंगे, देवी मा के सात्मे स्वरूप मा काल रात्र की, और बताएंगे आपको मा काल रात्र की और शधिया महत्तु के बारे में, यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है, तो आप से अ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें, धन्यवाद, देवी मा की कृपा आप पर सदयों बनी रहे, जै मादूर के